small letters alphabet जो है वो प्रिंट स्टाइल आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। सबसे पहले शुरू करते हैं लेटर ए से। ए लिखने के लिए पहले एक गोला बनाएंगे और ऊपर ले जाके यहाँ पे रुकेंगे और फिर यहाँ से सीधा नीचे लाएंगे इस प्रकार से। ये हो गया ए। अब लिखेंगे बी। बी लिखने के लिए एक सीधा लाइन ऐसे ड्रॉ करना है, उसके बाद यहाँ से एक आधा गोला। अब लिखेंगे लेटर सी। सी लिखने के लिए एक यहाँ पर आधा गोला। चार लाइन है, चार लाइन में से ये दो लाइन जो बीच वाला है वही मेन बेस है, यही दो लाइन पर जो है लिखते हैं। अब सी के बाद लिखेंगे डी। डी लिखने के लिए पहले एक गोला बनाएंगे, फिर ऊपर वाले लाइन तक ले जाएंगे, उसके बाद फिर इसको सीधा नीचे ले आना है, इस लाइन में टच करेंगे। डी के बाद अब हम लोग लिखेंगे लेटर ई। ई लिखने के लिए ये बीच वाला जो दो लाइन है, इसका दोनों लाइन के भी बीच में एक जगह एक स्पॉट कर लेना है और वहाँ से जो है इसको घुमाना है इस तरह से। ये दोनों लाइन के बीच में से एक सीधा लाइन और फिर यहाँ से एक circle round. A B C D E। अब हम लिखेंगे लेटर एफ। एफ लिखने के लिए फर्स्ट सेकंड थर्ड, इस थर्ड लाइन से एक स्ट्रेट ऐसे ऊपर जाना है और एक ऐसा राउंड घुमा देना है और उसके बाद फिर यहाँ पर एक इस तरह से एक स्ट्रेट लाइन यहाँ पे कर देंगे। ये जो है एफ हो गया। अब लिखेंगे जी। जी लिखने के लिए एक गोला बनाएंगे, उसके बाद यहाँ ऊपर से सीधे नीचे वाला लाइन तक आएंगे और फिर इसको गोल घुमा देंगे। जी के बाद अब हम लिखेंगे एच। एच के लिए एक सीधा लाइन और उसके बाद एक थोड़ा सा राउंड करके घुमाना है यहाँ पर इस जगह से।
अब लिखेंगे लेटर आई। आई लिखना बहुत ही आसान है। सिंपली यहाँ पर एक लाइन ऐसे ड्रॉ करना है, उसके बाद ऊपर एक यहाँ पे डॉट देना है। इस तरह से ये आई कंप्लीट हो गया। अब लिखेंगे जे। जे लिखने के लिए इस सेकेंड लाइन से नीचे लाइन तक जाना है और इसको राउंड घुमा देना है और एक यहाँ पे डॉट दे देंगे। जे के बाद अब हम लिखेंगे के। के लिखने के लिए एक स्ट्रेट लाइन ऐसे ड्रॉ करेंगे। उसके बाद ये बीच वाला जो दोनों लाइन है इसी के बीच में इस तरह से तिरछा लाइन एक ये बनाएंगे। ये हो गया K। F G H I J K। K के बाद अब हम लोग लिखेंगे लेटर एल। एल लिखने के लिए सिंपली फर्स्ट लाइन से थर्ड लाइन तक इस तरह से ड्रॉ करके हल्का सा घुमा देना है। ये हो गया एल। एल के बाद अब हम लिखेंगे एम। एम लिखने के लिए इस सेकेंड लाइन से ऐसा नीचे ले जाना है, फिर इस तरह से एक राउंड लाना है, उसके बाद एक राउंड और इस तरह से घुमाना है। ये हो गया एम। एम के बाद अब हम लिखेंगे एन। एन लिखने के लिए भी जो है सेकेंड लाइन से थर्ड लाइन तक जाना है और फिर एक इस प्रकार से राउंड घुमा देना है। ये हो गया एन। अब हम लिखेंगे लेटर ओ। बहुत ही सिंपल है। ये बीच में जो दो लाइन है, ये दोनों लाइन के बीच में एक गोल इस तरह से बना देना है। अब लिखेंगे लेटर पी। लेटर पी लिखने के लिए इस सेकेंड लाइन से हल्का सा ऊपर यहाँ से शुरू करके एक सीधा लाइन नीचे लाइन तक जाएगा और यहाँ पर एक आधा गोला बना देना है। ये हो गया पी। पी लिखने के बाद अब हम लिखेंगे क्यू। क्यू लिखने के लिए ये दोनों बीच में जो लाइन है इस लाइन में एक गोला बनाएंगे, उसके बाद यहाँ सीधा नीचे ले जाएंगे, नीचे वाला लाइन में, और फिर यहाँ पे तीसरी लाइन तक इसको ले आएंगे। ये हो गया Q। इसके बाद लिखेंगे R। R लिखने के लिए सेकंड लाइन से यहाँ से शुरू करना है, सेकंड लाइन से नीचे तीसरे लाइन तक। उसके बाद इसी में वापस जाएंगे और इसको इस तरह से घुमा देंगे। ये हो गया आर। आर के बाद एस लिखेंगे, बहुत ही आसान है। इस प्रकार से एस लिखेंगे। अब लिखेंगे टी। टी लिखने के लिए फर्स्ट लाइन से थर्ड लाइन तक इस तरह से नीचे ले जाके घुमा देना है और यहाँ सेकंड लाइन के पास इसको यहाँ पे इस तरह से सीधा कट कर देना है। Q R S T। अब लिखेंगे यू। यू लिखने के लिए यहाँ पर एक आधा गोला ऐसा बनाएंगे। ये हो गया U। Q R S T U। U के बाद अब हम लिखेंगे लेटर V। V लिखना बहुत आसान है। सेकेंड लाइन और थर्ड लाइन, इन दोनों के बीच में दो तिरछा लाइन इस तरह से बनाएंगे, इधर से इधर और यहाँ से फिर इधर ऊपर। वी के बाद अब लिखेंगे W। W लिखने के लिए सेकेंड लाइन से थर्ड लाइन एक तिरछा लाइन इस तरह से ड्रॉ करेंगे, फिर यहाँ नीचे से ऊपर जाएंगे तिरछा, फिर यहाँ से तिरछा नीचे आएंगे और फिर यहाँ से तिरछा फिर ऐसा ऊपर जाना है। ये हो गया W। W के बाद लिखेंगे X। X लिखने के लिए एक तिरछा लाइन इधर, दूसरा तिरछा लाइन इधर, ऐसा बनाना है कि बीच से एक कटिंग करे, एक दूसरे को काटे। X के बाद अब लिखेंगे Y। Y लिखने के लिए एक तिरछा लाइन इस प्रकार से बनाना है और एक दूसरा तिरछा लाइन यहाँ से बनाकर यहाँ पर से टच करते हुए इस जगह पर और फिर सीधा नीचे लाइन को जाना है। Y के बाद अब हम लिखेंगे Z।
एक सीधा लाइन, एक तिरछा लाइन और फिर एक सीधा लाइन। इस प्रकार से Z complete हो गया। तो A से Z तक जो है ये print writing practice करना ज़रूरी है। और दूसरी बात, इसके बाद फिर रनिंग handwriting के लिए लिखने के लिए कर्सिव राइटिंग भी सीखना है, तो उसके लिए भी ये आसान कर देता है। इसको अगर बढ़िया से लिख लेते हैं तो कर्सिव राइटिंग भी जो है आसानी से लिख पाते हैं। मेरे अगले वीडियो में कर्सिव राइटिंग होगा। इस प्रकार के राइटिंग के लिए जो है ध्यान रखना है, 4 लाइन वाला 4 लाइन वाला इंग्लिश कॉपी ही इस्तेमाल करना है, तभी प्रैक्टिस सही हो पाएगा। एक बार में एक लेटर प्रैक्टिस करें, 4 से 5 बार लिख के उसको ऊपर से लेके नीचे तक पूरा भरना है। इस तरह A से लेके Z तक प्रैक्टिस पूरा करना है। धन्यवाद।